नमस्कार दोस्तों, तो आज के जो वीडियो टॉपिक आप लोगों ने सजेस्ट किया था, देखिए मैं आपको ये चीज़ बोल रहा हूँ और दो तीन दिन बाकी है। अगर आपको ऐसे कोई भी कॉन्फ्यूजन टाइप का अगर वीडियो देखना है कि सेम प्राइस पॉइंट में दोनों फोन अवेलेबल है, कौन सा लेना है, तो जस्ट नीचे मुझे सजेस्ट कर देना, मैं उसके ऊपर डेफिनेटली वीडियो बना दूंगा। लेकिन आज के वीडियो का टॉपिक है Nothing phone two A versus Motorola Edge fifty Fusion। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, दोनों स्मार्टफोन मैंने खुद रिव्यू किया था कुछ महीने पहले। अगर आपको अलग अलग से दोनों स्मार्टफोन का रिव्यू देखना है तो आई बटन में देख सकते हैं। अभी जो Nothing phone two A officially पूरे साल प्राइस रहता है वही तेईस हजार चौबीस हजार के आसपास, और उससे जो Motorola Edge fifty Fusion इसका पूरे साल प्राइस रहता है फिफ्टी थाउजेंड के आसपास। और अभी sale आने वाला है तो मतलब ऑब्वियसली ब्रांड ने इसके ऊपर स्पेशल वाला डिस्काउंट दे दिया है। तो जो Motorola Edge fifty Fusion sale के दौरान कार्ड ऑफर मिलेगा आपको मिलेगा एग्जैक्टली बीस हजार पे, और जो Nothing phone two A sale के दौरान कार्ड ऑफर मिलेगा आपको मिलेगा एग्जैक्टली उन्नीस हजार पे, मतलब वही एग्जैक्टली सेम प्राइस पर में अवेलेबल है। तो इसलिए इस वीडियो में ये चीज देखेंगे कि एग्जैक्टली सेम प्राइस पर में अवेलेबल है दो फोन के अंदर कौन सा सबसे ज्यादा बढ़िया, आपको कौन सा लेना चाहिए। इस वीडियो में हम ये चीज के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त का। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप gadget world चैनल पर नए हैं और ऐसी टेक रिलेटेड वीडियो डेली देखना चाहते हैं तो gadget world चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोनों स्मार्टफोन का हम कंपैरिजन शुरू करेंगे दोनों के डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी को देख के। तो जो Nothing phone to आप देख सकते हैं बहुत ही यूनिक डिजाइन के साथ आता है। उसी जगह में जो Motorola Edge fifty Fusion वही Motorola का जो सिंपल वाला डिजाइन है एग्जैक्टली सेम डिजाइन के साथ आता है। मतलब मैं ये चीज कह सकते हैं कि अगर आपको यूनिक वाला डिजाइन चाहिए तो आप लोगों के लिए नथिंग होगा बेटर। ये जो Nothing phone to है इसके पीछे आपको मिलेगा एकदम ग्लॉसी टाइप का प्लास्टिक बैक कवर, मोटो के पीछे आपको मिलेगा लेदर का बैक कवर। नथिंग का थिकनेस है एट पॉइंट सिक्स मिलीमीटर और वेट एक सौ नब्बे ग्राम। मोटो का थिकनेस है सेवन पॉइंट नाइन मिलीमीटर और वेट एक सौ चौहत्तर ग्राम। Nothing phone to है आपको टोटल तीन कलर पे मिलेगा, व्हाइट, ब्लैक और ब्लू। उसी जगह जो मोटो है आपको टोटल चार कलर पे मिलेगा, ग्रीन, ब्लू, पिंक और व्हाइट। तो मतलब इधर अगर आपको दोनों फोन के अंदर सबसे ज्यादा हल्का फुल्का वाला अगर फोन चाहिए तो उसके लिए मोटोला हुआ डेफिनेटली बेटर। नेक्स्ट अगर दोनों की डिस्प्ले के बारे में बात करें, वैसे इस जगह पर देख सकते हैं कि मैंने दोनों साइड पे कुछ जगह पे ग्रीन कलर का मार्किंग किया है, इसका मतलब वो वाला साइड बेटर है कंपेयर टू दूसरा वाला। तो ये जो नथिंग इसमें आपको मिलेगा six point seven inch full H D plus one twenty hertz AMOLED display, जिसके साथ टू फोर्टी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट, इक्कीस सौ साठ हर्ट्ज का पीडब्ल्यू डिमिंग रेट, तेरह सौ निट्स का ब्राइटनेस, गोरिल्ला ग्लास फाइव का डिस्प्ले प्रोटेक्शन, डिस्प्ले में आपको मिलेगा एच डी आर का सर्टिफिकेशन और उसके साथ टेन बीट वाला पैनल। उसी जगह पे मोटो पे आपको मिलेगा six point seven inch full H D plus one forty four hertz AMOLED display, जिसके साथ थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का touch sampling rate, seven twenty hertz का पीडब्ल्यू डिमिंग रेट, सोलह सौ निट्स का ब्राइटनेस, गोरिल्ला ग्लास फाइव का डिस्प्ले प्रोटेक्शन, एच डी आर का सर्टिफिकेशन और उसके साथ कर्व्ड टेन बीट पैनल।
तो मतलब इधर अगर हम दोनों फोन के अंदर सबसे बेस्ट क्वालिटी डिस्प्ले के बारे में बात करें तो उस मामले में मोटोरोला इधर होगा डेफिनेटली बेटर। तो नेक्स्ट अगर हम दोनों के प्रोसेसर के बारे में बात करें, नथिंग पे आपको मिलेगा Dimensity seven two zero zero pro edition जो कि है चार एन एम पे, इसका अंटूटू स्कोर है सेवन लाख सेवन थाउजेंड के आसपास। उसी जगह पे मोटो पे आपको मिलेगा Snapdragon seven S Gen two processor जो कि चार एन एम पे बना है, इसका अंटूटू स्कोर है सिक्स लाख फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास। तो मतलब इधर आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा, अगर आपको दोनों के अंदर सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस चाहिए तो आप लोगों के लिए नथिंग होगा डेफिनेटली बेटर। नेक्स्ट अगर दोनों के कैमरे के बारे में बात करें, नथिंग पे आपको मिलेगा फिफ्टी और फिफ्टी का डुअल रियर कैमरा, उसके साथ थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी। मोटो पे आपको मिलेगा फिफ्टी और थर्टीन का रियर कैमरा, उसके साथ थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी। तो मतलब एक चीज देखिए, अगर हम overall on paper camera setup के बारे में बात करें तो उस मामले में नथिंग होगा बेटर। लेकिन अगर हम कैमरा सेंसर के बारे में बात करें, नथिंग का जो मेन सेंसर वो एक्चुअली है सैमसंग जी ए नाइन वाला सेंसर, जिसका सेंसर साइज है one by one point five six inch और इसके साथ आपको O I S E I S दोनों का ऑप्शन मिलेगा। उसी जगह पे मोटो पे आपको मिलेगा लिटिया सात सौ सी सेंसर, जिसका सेंसर साइज है one by one point four inch, इसके साथ भी आपको ओ I S और ई एस का ऑप्शन मिलेगा। अभी जैसे कि मैंने आपको कहा कि मैंने दोनों स्मार्टफोन अच्छे से रिव्यू किया था, मेरा एक्सपीरियंस ऐसा कहता है नथिंग का जो कैमरा कभी कभार बहुत ही बढ़िया काम करता है, कभी कभार बहुत ही बेकार काम करता है। या फिर अगर हम एक सीन से दूसरे सीन के अंदर स्विच करना चाहते हैं मोड को तो उसमें थोड़ा बहुत लैग होता है, या फिर अगर हम एक फोटो खींचने के बाद तुरंत दूसरा फोटो खींचने जाएंगे उसमें थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होता है। और सेम चीज आपको नाइट टाइम में काफी ज्यादा देखने को मिलता है। मतलब ये एक्चुअली सॉफ्टवेयर बाकी जो कि नथिंग इजीली फिक्स कर सकता है, और मुझे मालूम नहीं कि अभी नथिंग वालों ने इसे फिक्स किया या फिर नहीं। लेकिन उसी जगह पर अगर हम मोटो के बारे में बात करें, इसका कैमरा मुझे एकदम परफेक्ट लगा। इसका जो फिफ्टी मेगापिक्सल का जो लिटिया सात सौ सी सेंसर, ये एक्चुअली प्राइस पॉइंट का सबसे बेस्ट कैमरा सेंसर है इन टर्म्स ऑफ हार्डवेयर। और इस स्मार्टफोन का जो रियर कैमरा और जो फ्रंट कैमरा मैंने अच्छे से टेस्ट किया है, मुझे इसका जो कैमरा काफी ज्यादा बढ़िया लगा। तो इसलिए मैं इधर ओवरऑल बेटर क्वालिटी कैमरे के मामले में मोटोरोला को ज्यादा प्रेफर करना चाहूंगा। तो नेक्स्ट अगर दोनों के वेरिएंट के बारे में बात करें, नथिंग का टोटल तीन वेरिएंट है, आठ एक सौ अट्ठाईस जीबी, आठ two fifty six G B, twelve two fifty six G B. Moto का टोटल दो वेरिएंट है, आठ एक सौ अट्ठाईस G B, twelve two fifty six G B. दोनों स्मार्टफोन में आपको मिलेगा L P D D R four X का रैम और उसके साथ U F S two point two का स्टोरेज, और दोनों पे आपको कोई भी एस डी कार्ड का स्लॉट देखने को नहीं मिलेगा। तो मतलब इधर इस वेरिएंट के मामले में दोनों स्मार्टफोन ऑलमोस्ट सेम। नेक्स्ट अगर दोनों के बैटरी और चार्जर के बारे में बात करें, इधर दोनों स्मार्टफोन में आपको मिलेगा पाँच हज़ार एम एच बैटरी। नथिंग पे आपको मिलेगा पैंतालीस वाट का चार्जर का सपोर्ट, लेकिन जो चार्जर वो आपको अलग से लेना पड़ेगा। उसी जगह पे मोटोरोला पे आपको मिलेगा अड़सठ वाट का चार्जिंग सपोर्ट और जो चार्जर वो आपको बॉक्स के अंदर ही मिलेगा, और दोनों का connectivity U S B type C.
तो मतलब इधर बैटरी और चार्जर के कॉम्बिनेशन पे नो डाउट मोटोरोला होगा बेटर। और इसके बाद फाइनल अगर दोनों कुछ एक्स्ट्रा चीज़ों के बारे में बात करें, दोनों पे आपको मिलेगा डुअल स्पीकर, कोई भी three point five M jack नहीं, under display fingerprint sensor, Android fourteen out of the box. दोनों पे आपको मिलेगा तीन मेजर ओएस अपडेट। नथिंग पे आपको मिलेगा टोटल तेरह फाइव जी बैंड, मोटो पे आपको मिलेगा टोटल पंद्रह फाइव जी बैंड। तो अब बढ़ी इस वीडियो के कंक्लूजन की, तो बीस हज़ार के नीचे दोनों स्मार्टफोन के अंदर कौन सा सबसे ज्यादा बढ़िया, ये नेक्स्ट चार्ट देखने के बाद आपका सारा कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। तो जैसे भी इस फाइनल चार्ट में देख सकते हैं, अगर आप बीस हज़ार के नीचे नथिंग के साथ जाएंगे तो आपको मिलेगा बेटर क्वालिटी सी पी यू, मतलब बेटर क्वालिटी एक ही एडवांटेज मिलेगा कंपेयर टू मोटोरोला। लेकिन उसी जगह पर अगर आप मोटोरोला के साथ जाएंगे तो आपको मिलेगा better display, better camera, faster charging system और I P sixty eight का रेटिंग। तो मतलब देखिए इस फाइनल चार्ट से आपको ये चीज समझ में आ गया होगा कि इस दोनों स्मार्टफोन के अंदर no doubt Motorola overall better है। अभी आपके मन में एक सवाल आ सकता है, नथिंग पे हमें obviously better quality C P U मिलेगा। जैसे कि मैंने कहा इस स्मार्टफोन को मैंने अच्छे से टेस्ट किया था, तो इसका जो परफॉर्मेंस अगर हम नॉर्मल काम करेंगे, फॉर एग्जांपल ऐप स्विच करना, यूट्यूब वगैरह ऐसा कुछ करना, मतलब अगर हम गेमिंग को छोड़ के बाकी कोई भी काम करेंगे, ये जो Nothing PhONE two A बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। लेकिन जब हम गेमिंग पे स्विच करते, हो सकता है कि जब मैंने स्मार्टफोन को रिव्यू किया था तब ब्रांड ने इसे उतना ऑप्टिमाइज नहीं किया था, लेकिन तब के हिसाब से मैंने देखा था अगर मैं बी जी एम आई प्ले करता हूँ बहुत ज़्यादा लैग हो रहा है, अगर मैं कॉल ऑफ ड्यूटी प्ले कर रहा हूँ थोड़ा सा कम लैग हो रहा है, और अगर मैं फ्री फायर खेलता हूँ तो बहुत ही माइनर सा लैग हमें मिलता है। मतलब जो भी हो, इससे पहले भी मैंने Dimensity seven two zero zero वाला प्रोसेसर मैंने ट्राई किया था, किसी भी जगह पे मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं लगा था। लेकिन पर्टिकुलरली ये जो नथिंग वालों ने जो Dimensity seven two zero zero pro वाला एडिशन जो इस्तेमाल किया है, इसमें मुझे स्पेशली बी जी एम आई पे बहुत ज़्यादा इशू देखने को मिला। मतलब अभी तक ब्रांड ने प्रॉपरली उसे ऑप्टिमाइज नहीं किया है। तो इसलिए देखिए वीडियो का मैं बस आपको ये चीज़ कहना चाहूँगा, अगर अभी मेरा बजट है बीस हज़ार के नीचे, अगर मैं एटलीस्ट अपने लिए दोनों फोन के अंदर कोई एक चूज करना चाहूँगा तो मैं इधर definitely Motorola Edge fifty Fusion को चूज करना चाहूँगा, क्योंकि अगर हम डे टू डे काम करेंगे तो दोनों स्मार्टफोन का जो स्पीड वो एग्जैक्टली सेम है। लेकिन अगर गेमिंग के मामले में हमें Dimensity seven two zero zero pro का कोई फायदा नहीं मिल रहा तो मतलब ऑब्वियसली हमें मोटो का जो Snapdragon seven S Gen two उसे चूज करना पड़ेगा। तो इसलिए मैं इधर बीस हज़ार के नीचे मोटोरोला एज फिफ्टी फ्यूजन को चूज करना चाहूंगा। तो अभी आप मुझे कमेंट जरूर बताना कि आपके दोनों फोन के अंदर कौन सा सबसे बढ़िया लगा या फिर आप कौन सा लेना चाहेंगे, इसके बारे में मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.